तो यहाँ पे हमारे कैमरे चल गए हैं और ये unsupported stream type में बता रहा है। और ये कैसे सॉल्व होता है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ पर देखेंगे नाइन विंडो करके थ्री इंटू थ्री। तो यहाँ पे ऐसे करते ही नाइन का विंडो करते ही जो हमारा जो है कैमरा फुल आ रहा है, चलने लगता है। और जैसे सिंगल कैमरा तो करते हैं तो unsupported बताता है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे इसी वीडियो में। तो इसको हम बड़ा कर दे रहे हैं। ये देखिए ये कैमरे चल रहे हैं। ये जो है इनका कंप्रेसर है टू सिक्स फोर पे है, जो टू सिक्स फोर वाले कंप्रेसर के चल रहे हैं। टू सिक्स फाइव वाले जो कंप्रेसर वाले आईपी कैमरे हैं वो ये दिक्कत कर रहे हैं, unsupported stream type बता रहे हैं। तो इनको सॉल्व करने के लिए आपको उसे लॉगिन करना होगा। तो सबसे पहले तो आईपी पता कर लेंगे जो जो कैमरे में दिक्कत आ रही है। उसके बाद हम चलते हैं अपने लैपटॉप में। तो आ गए पीसी में और यहाँ पे न्यू टैब खोल करके हम आईपी जो डालेंगे जो हमारे कैमरे की आईपी है, तो यहाँ पे डाल करके ओके करेंगे। तो यहाँ unsupported बता रहा है। तो आई टैब पे क्लिक करके यहाँ पे फिर से हम आईपी डालेंगे। आई टैब वाला वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पेज हमारा ओपन हो गया है hikvision का। यूजर नेम एडमिन पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया होगा पासवर्ड डाल करके लॉगिन करेंगे। तो यहाँ कैमरा हमारा चल रहा है, कॉन्फ़िगरेशन में क्लिक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे नेटवर्क, नेटवर्क के नीचे आपको दिख जाएगा वीडियो स्लैश ऑडियो। तो यहाँ पे जो रेजुलेशन है वन मेगापिक्सल का है और जो आपका इनकोडिंग है वीडियो इनकोडिंग वो टू सिक्स फाइव पे था। तो टू सिक्स फोर पे हम चेक करेंगे। उसके बाद फिर हम इसका जो रेजुलेशन है वो भी बढ़ा करके चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे टू सिक्स फोर पे करते ही कैमरा चल रहा है, उसका डिस्प्ले नहीं दिखा पाऊँगा। और हम फिर यहाँ पे बिट रेट है वो भी कम कर सकते हैं। सो दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसके बाद अगर चलता रहता तो हम इस पर ट्राई कर लेंगे उन्नीस बीस गुणे दस अस्सी, इस पर भी चल जाएगा हमारा कैमरा, क्योंकि एन बी आर हमारा टू मेगा पिक्सल सपोर्टेड है। और यहाँ पे थोड़ा सा बिट रेट जो है कम कर देंगे और करेंगे सेव। फिर हम अपने स्क्रीन में आ जाते हैं। तो स्क्रीन में जैसे बड़ा किया था मैंने तो बड़ी स्क्रीन पे कैमरा हमारा चल रहा है। सो दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाइए कि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन बेल बज जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।